बिस्मिल्लाहिरोहमनिरोहीम असलामलीकम आज के लेक्चर में हम एक नया आर्टिकल स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम पर्मोटेशन को विद अग्जेम्पल डिटेल के साथ हम डिस्कस करेंगे तो सबसे पहले पर्मोटेशन का इंट्रोडेक्शन आप लोगों को करवाता चलों इन रियल लाइफ में पर्मोटेशन बेसिकली आर्टर ओफ अर्रेंजमेंट है डिस्टिंक्ट अब्जेक्ट्स का अब फार ग्जेम्पल यहां पे मैं कोई से तीन अब्जेक्ट्स जिसमें कलर है रेड ब्लू और ग्रीन अब इनको हम जिन ओर्डर के साथ अर्रेंज कर सकते हैं वो ओर्डर इसकी पर्मोटेशन कहलाएंगे फार ग्जेम्पल इसके एक तो इसको अर्डर करने का यह आडर है कि सबसे पहले हम रेड फिर ब्लू फिर ग्रीन रखें उससे नेक्स्ट हम इसको यूं भी अर्रेंज कर सकते हैं कि ब्लू और ग्रीन के आपस पॉजिशन चेंज कर दें और रेड ग्रीन ब्लू आ जाएगी इससे नेक्स्ट और किस अर्डर में हम इसको अर्रेंज कर सकते हैं कि हम blue को starting में ले आएं और red और green को यूं लिखते हैं और फिर इसको और भी हम order के अंदर arrange कर सकते हैं कि blue हमारे पास इसी position पे रह जाए और green और red की हम position चेंज करते हैं इसी तरह से अब हम क्या करेंगे कि blue की जगा पे हम शुरू में green को ले आते हैं तो फिर green, red और blue आ जाएगा और इसी तरह से अब इससे next order के अंदर हम इन दोनों की position को change कर देंगे तो green, blue और red तो यह तीन objects को हम इस तरह से different arrangement के अंदर write down कर सकते हैं तो यह हर arrangement जो है यह एक permutation बना रही है तो हमने इस example के अंदर देखा कि number of permutation 6 बन रही है क्यूंके हमारे पास जो objects थे वो 3 थे तो इसका मतलब यह हुआ कि जो number of permutations हैं वो किसी भी set के अंदर जो number of elements होंगे उसके factorial के equal उसकी permutations बन सकती है तो 3 factorial is equal to 6 अब हम इसकी definition पे चलते हैं तो permutation के लिए सबसे basic चीज़ जो हमें चाहिए वो एक non empty set है और फिर अगर उस set x के उपर ही हम एक byjective mapping introduce करवाएं that is called permutation on x तो फिर हम उसको permutation कहेंगे अब byjective mapping क्या है ऐसी mapping जो one one भी हो और on two भी हो हम उसको byjective mapping का नाम देंगे अब one one और on two क्या है ऐसी mapping जिसके अंदर distinct element के distinct image हूँ वो one one mapping कहलाती है और on two mapping में code main और range equal होती है अब permutation के से मतलग ये तीन important note आप लोगों को लिखवा रहा हूँ ये आपने अपने पास write down कर लेने हैं किसी भी set x की जितनी permutations बनेंगी उन permutations के set को हम हमेशा sx के साथ represent किया करेंगे और अगर इस set x के अंदर n elements हों तो फिर हम उसको sn की form में भी लिख सकते हैं दूसरी important बात जो आप लोगोंने याद रखनी है वो ये कि जो set x है वो एक तो non empty होना चाहिए और दूसरा finite set होना चाहिए मतलब उसमें कोई fixed elements होने चाहिए फिर ही वो permutations बनाएगा इन general जब भी हम mapping की बात करते हैं तो किसी भी element के image को हम f of x की form में लिखते हैं लेकिन permutations में हमने x of f की form में लिखना है किसी भी element के image को हम x of f लिखेंगे instead of f of x यह अगर हमने लिखा तो यह wrong है इसकी notation यह वाली है for each x belongs to x मतलब x के हर element के लिए जो x का image है under the given permutations उसको हम x of f से represent करेंगे अब इसी चीज़ को हम एक example के जरीए से clear करते हैं और इसमें हम लेट करते हैं कि x हमारे पास कोई एक set है जिसमें यह three different elements है तो permutations बनाने के लिए byjective mapping चाहिए itself x के उपर तो इसके लिए हम क्या करते हैं two times हम इस set x को write on करते हैं और फिर हम इसके उपर f एक permutations draw करते हैं जो के x x पर है और यह f क्या है byjective mapping है और यहां कोई भी एक arbitrary byjective mapping हमने draw की है जिसमें one three को map कर रहा है two one को map कर रहा है और three two को map कर रहा है अब इनकी mappings को हमने कैसे लिखना है one of f one under this permutation f इसका image क्या बन रहा है three तो इसको हम अब यूं write down करेंगे one of f is equal to three इसी तरह से two का image one बन रहा है तो इसको हम two of f is equal to one लिखेंगे और three का image two है under this permutation f then we can write it as three of f is equal to two अब इसको हम मजीद explain करते हैं और अब हम देखेंगे कि हम इस set x की जो हमारे पास six permutations बनेंगी उनको हम कैसे set की form में write down कर सकते हैं as three इसमें number of permutations कितनी होगी six है और उन में से एक identity होगी बाकी की permutations को हमने ये different name दे दिये हैं तो जैसा कि हमने definition के अंदर देखा कि permutations set x its self के उपर एक byjective mapping का नाम है तो इसके लिए हम क्या करेंगे x को two time write down करते हैं और identity सबसे पहले हम इस permutations की बात करते हैं identity की तो identity permutations के अंदर हमारे पास क्या आएगा identity is a mapping from x to x है अब identity mapping में क्या होता है domain और range की value same होती है तो इसका मतलब one one को map करेगा two two को और three three को map करेगा अब इससे next हम f1 permutations की बात करते हैं तो f1 is a bijective mapping from x on to x अब इसमें one one को map कर रहा है two three को और three two को map कर रहा है इसी तरह से f2 permutations की अगर हम बात करें तो इसमें one two को map कर रहा है two one को और three three को map कर रहा है इसी तरह से अगर हम f3 permutations की बात करें तो इसमें हमारे पास one two को map कर रहा है two three को और three one को map कर रहा है इसी तरह से हम F4 permutation भी write down कर सकते हैं जिसमें 1, 3 को और 2, 1 को और 3, 2 को map कर रहा है इसी तरह से हम इसकी last permutation F5 permutation को भी हम यह write down कर सकते हैं जिसमें 1, 3 को, 2, 2 को और 3, 1 को map कर रहा है तो यह हमने diagram के जरीए से इसकी जो 6 permutations बन रही थी उनको हमने write down कर दिया अब अगर हमने इनको notation के अंदर लिखना हो तो फिर हम इनको यह write down करेंगे identity permutation 1, 1 को map कर रहा था 2, 2 को, 3, 3 को F1 में हमारे पास यह arrangement थी F2, 3, इसी तरह से हम 4 और 5 को भी यह write down कर देंगे अब इसमें एक बात जो आप लोगोंने याद रखनी है कि जब भी हमने permutation को notation में लिखना है तो इसमें यह जो domain की values होंगी उनको हमेशा हमने एक order के अंदर ही रखना है और यह नीचे वाली row के अंदर हमने इनके images को लिखना है अब जैसा कि यहाँ पर हमने देखा कि जब F5 permutation इन elements के उपर act कर रही थी तो फिर 1 किसको मैं आप कर रहा है 3 को तो देखें यहाँ हमने 1 का image 3 लिखा है इसी तरह से 2 मैं आप कर रहा था 2 को तो यहाँ उसी element के नीचे हमने उनके images को लिखना है अब इसे next 3 note आप लोगों को पहले लखवाए है दो मजीद आप लोग अपने पास write down कर ले कि अगर किसी भी permutation के set में अगर F permutation है X के उपर तो फिर उसका inverse भी permutation बनाएगा इसी तरह से अगर किसी set S, N के अंदर F और G permutations हैं बाइजेक्टिव मैपिंग है तो फिर उनकी जो composition है वो भी बाइजेक्टिव ही होगी इसका मतलब क्या है that is F and G अगर set of permutations में हैं तो फिर इनकी जो composition है वो भी इसी set में से ही belong करेगी इससे next हम cyclic permutation को define करते हैं S, C permutation जिसको हम इस form के अंदर लिख सकें वो cyclic permutation कहलाएगी या फिर उसको हम कहेंगे cycle of length K and is written as अब इसको हम notation में यूं भी write down कर सकते हैं alpha permutation is equal to A1, A2, A3 up to 1 A, K where अब A1 का image क्या होगा 2, A2 का image 3, A3 का image 4 और A, K का image दुबारा हमारे पास A1 ही आएगा हम यहाँ पर भी देख सकते हैं कि cyclic permutation के अंदर हर next element अपने से previous का image होता है 2, 1 का image था 3, 2 का, 4, 3 का और फिर K के जो last element होगा वो उसका image first element आएगा अब यहाँ बार cyclic permutation के हवाले से आप लोगों ने यह बात याद रखनी है कि यह जो elements हैं जो cyclic permutation बना रहे हैं A1, A2, A3 यह किसी भी set X के element है जिसमें total number of elements N है तो लाजमी नहीं है कि उसके तमाम के तमाम elements cyclic permutation बनाएं और फिर वो elements जो इनके इलावा होंगे वो unchanged रहेंगे remain unchanged under the action of alpha अब देखें X के जितने N elements थे तो फिर इसकी length हमने N नहीं कही बलके वो elements जो cyclic permutation बना रहे हैं वो ही elements उस cyclic permutation की length कहलाएंगे अब यहाँ four different examples के जरिये से इसी point को हम clear करेंगे हम यहाँ पे let करते हैं कि X को यह set है जिसके उपर alpha एक cyclic permutation बन रही है और वो इस तरह से है कि 1,2 को मैप कर रहा है 2,3 को, 3,4 को और 4,1 को देखें यह definition को पूरा कर रहा है तो इसका मतलब यह cyclic permutation है और इस set के तमाम elements एक cycle की form के अंदर हैं तो इसलिए फिर इसकी length क्या होगी जितने इसमें elements है element 4 हैं तो फिर इसकी length भी 4 होगी और हम इसको notation में यह write down कर देंगे इससी तरह से अब हम बिटा एक permutation consider करते हैं जिसमें 1,2 को,2,3 को और 3,1 को map कर रहा है अब देखें cycle जो बना रहा है वो 3 elements बना रहे हैं तो फिर इसको notation के अंदर हम यह write down करेंगे और बाकी का जो एक element है वो हमारे पास unchanged ही रहेगा अब इसकी length क्या होगी 3 बिटा is a cyclic permutation of length 3 अब इससे next gamma हम एक permutation consider करते हैं जिसमें 1,2 को,2,1 को map कर रहा है और बाकी की elements देखें unchained हैं तो फिर जो cyclic permutation है उसको हम notation के अंदर 1 और 2 के साथ write down करेंगे और इसकी length 2 होगी अब देखें यह 3 example जो हमने consider की थी यह सारी की सारी cyclic permutation की थी अब हम non-cyclic permutation की एक example consider करते हैं जिसमें gamma एक permutation है जिसमें 1,2 को map कर रहा है 2,1 को,3,4 को और 4,3 को अब यह permutation तो है बट नॉट अ cyclic then gamma is permutation बट नॉट cyclic क्यों? क्योंकि इसमें जो set x के other elements हैं वो उस definition को पूरा नहीं कर रहा है definition के अंदर यह बात थी कि जो other elements हैं वो unchanged रहने चाहिए मतलब 3,3 को map करें 4,4 को map करें लेकिन यहां पे हमने देखा कि 3,4 को और 4,3 को map कर रहा है इसका मतलब फिर यह cyclic permutation नहीं है इससे next हम transposition की बात करते हैं तो SC cyclic permutation जिसकी length 2 हो उसको हम transposition कहेंगे cyclic permutation of length 2 is called transposition अब साथ ही हम इसकी example को भी देख लेते हैं हम let करते हैं गेक्स यह एक given set है अभी हमने example यह देखी भी है जिसमें gamma एक cyclic permutation थी और उसमें cycle कुछ यह बान रहा था कि 1, 2 को, 2, 1 को, 3, 3 को और 4, 4 को map का रहा था तो हमने देखा था कि इसको हम cyclic notation के अंदर 1 और 2 की form में लिखेंगे और फर्दर फिर अब देखें इसकी length क्या है 2 है तो इसलिए gamma क्या कहलाएगा transposition कहलाएगा अब हम चलते हैं even permutation की तरफ तो even permutation क्या है ऐसी permutation जिसको हम transposition के product की form में लिख सकें और वो number of transposition जो है अगर तो even होंगी तो वो even permutation कहलाएगा अगर odd होंगी तो फिर odd permutation कहलाएगी अब permutation is set to be even permutation if it is written as the product of number of even transposition मतलब अगर हम किसी भी permutation को product की form में लिखें और product की form में हमने कैसे लिखना है transposition के product की form में लिखना है और अगर तो वो number of product even है तो फिर वो permutation even permutation कहलाएगी otherwise odd permutation कहलाएगी यहाँ यह एक example भी इसकी consider करते हैं इसमें हमारे पास alpha एक permutation है और इसमें 1,2 को और 2,1 को मैप कर रहा है मतलब यह एक cycle है cycle हमने यह 1 और 2 लिख दिया इसकी length 2 है तो यह transposition कहलाएगा अब 3,4 को और 4,3 को मैप कर रहा है तो यह second transposition आ गई अब 5,5 को है तो इससे कोई फरक नहीं पड़ता transposition के अंदर अगर कोई भी element unchanged आ जाए तो इसलिए अब देखें यह हमने product transposition के product की form में लिखा और number of transposition even है तो इसलिए फिर alpha एक even permutation होगी अब इससे next अब odd permutation की बात करते हैं तो जिस तरह से हमने even permutation को define किया बिलकुल वही definition है इसकी just यहां भी आपने क्या करना है odd transposition लिख देना है अब permutation is said to be odd permutation if it is written as the product of number of odd transposition अब हम इसको एक example में explain करते हैं और यह point मजीद clear हो जाएगा हम let करते हैं कि gamma एक permutation है और इसमें 1,2 को map कर रहा है 2,1 को मतलब एक यह transposition बन रही है 3,4 को और 4,3 को second transposition 5,6 को और 6,5 को यह third transposition आ गई हमने इस permutation को transposition के product की form में लिखा और number of transposition यहां पे 3 आ रही है और 3 एक और नमबर है तो इसलिए gamma क्या होगा odd permutation होगा अब यहां पे आप लोगों ने यह बात याद रखनी है कि identity permutation जो है वो हमेशा even permutation होगी क्यों क्योंके identity को हम zero transposition की form में लिख सकते हैं और zero एक even number है तो इसलिए identity permutation even permutation कहलाएगी इसके लावा जो transposition है वो odd permutation कहलाएगी क्योंके transposition को अगर हम write down करना भी चाहें तो हम सिर्फ single one transposition की form में ही लिखेंगे और one क्योंके odd है तो इसलिए every transposition is an odd permutation अब इससे next हम देखते हैं कि order of permutation क्या होता है हम किसी भी set sm जो के permutations का set है उसमें एक alpha permutation ले रहे हैं वो least positive integer जो इसको identity में convert कर दे तो फिर M इस alpha permutation का order कहलाएगा अब हम इसको एक example के जरीए से देखते हैं और let करते हैं टॉ एक permutation है जिसमें A B को और B A को map कर रहा है और ये transposition है क्योंके ये एक cycle भी बना रहा है और इसकी length 2 है तो ये transposition भी है अब जब हम T को itself के साथ multiply करवाएंगे तो task air आएगा और task air के उपर ये identity दे रहा है permutations के अंदर हमने multiplication कैसे करवानी है इस चीज़ को मैं next lecture के अंदर detail के साथ बताऊंगा लेकिन यहां पर आप लोग सिर्फ इसको इतना याद रखें कि जब भी हमने कोई इस दो permutations को आपस में multiply करवाना हो तो उसके लिए दोनों की domain का same होना लास्मी है और दूसरी बात जब हम इसको multiply करवाएंगे तो आप यहां पर देखें A, B को map कर रहा है जिसको यह A map कर रहा होगा फिर हमने next के अंदर देखना है कि वो element किसको map कर रहा है जो image दे रहा होगा तो इनके product के अंदर भी फिर हम लिखेंगे कि A, A को map कर रहा है अब इससी तरह से B, A को map कर रहा है तो इसमें हम देखेंगे कि A किसको map कर रहा है तो फिर इनके प्राडक्ट में BB को ही मैप करेगा, BB को मैप कर रहा है, अब देखें, AA को और BB को मैप कर रहा है, तो इसका मतलब यह identity permutation है, तो इसलिए यह टू इस टा का order कहलाएगा, आज के लेक्चर में हम exercise 2.3 को start कर रहे हैं, जिसमें हम कोई सी दो permutations को multiply करना सीखेंगे, और इसके साथ साथ हम permutations का inverse भी find out करना सीखेंगे, इसमें question number 1 से start करते हैं, multiply the following permutations, इस question के तीन पार्ट हैं, जिसमें हमरे पास यह given permutations हैं, और इनको हमने multiply करवाना है, तो सबसे पहले हम इसके question number 1 के solution की तरफ चलते हैं, और इसमें हम let करेंगे, इस permutations को हम alpha का नाम दे लेते हैं, और इसको हम beta का नाम दे लेंगे, let alpha is equal to this one and beta is equal to this one, then we have to find alpha dot beta, मतलब हमने इन दोनों permutations को आपस में multiply करवाना है, तो यह बात याद रखें कि permutations के अंदर multiplication का मतलब composition है, तो basically हमने इनकी composition को find out करना है, for this we have to calculate alpha composition beta, तो permutations की multiplication का जो concept है, इसको मैं diagram के जरीए से यहाँ पे explain करता हूँ, देखें हमने alpha और beta को आपस में multiply करवाना है, तो इसके लिए हम गया करेंगे, alpha जो permutations है, यह set x से x के उपर ही होगी, और इसमें देखें 1 किसको commute कर रहा है, 2 को, तो इसलिए 1, 2 को, और 2 क इसको मैप कर रहा है, 3 को, और 3, 5 को, 4, 4 को, और 5, 1 को मैप कर रहा है, और beta जो है, यह भी x से x के उपर ही एक permutations है, और इसमें 1, 3 को मैप कर रहा है, और 2, 1 को मैप कर रहा है, 3, 4 को मैप कर रहा है, 4, 2 को मैप कर रहा है, और 5, 5 को ही मैप कर रहा है, अब जब हम इसकी composition कर लेंगे alpha composition beta तो इसका मतलब हमने ऐसी permutation निकालनी है जो इस set x से इस set x के उपर map करेगी और इसकी composition में आप देखें 1 किसको map कर रहा है जी 2 को और 2 किसको map कर रहा है 1 को तो मतलब composition में फिर 1 1 को map करेगा 1 1 को map कर रहा इसी तरह से 2 किसको मैप कर रहा है, यहां पे 3 को, और 3 किसको मैप कर रहा है, 4 को, तो यह देखें, 2, 4 को मैप कर रहा है, इसी तरह से 3, 5 को, और 5, 5 को, तो यहां भी हमने लिखा 3, 5 को मैप कर रहा है, इसी तरह से 4, 4 को मैप कर रहा है, 4, 2 को, तो यहां भी हमने 4, 2 को लिखा इसी तरह से 5 1 को और 1 किसको मैप कर रहा था 3 को तो यहां भी हमने 5 मैप कर रहा है 3 को तो मतलब यह alpha composition beta यह actual में alpha dot beta ही है मतलब यह alpha और beta जो दो permutations थी उनका multiplication हमारे पास यह आ चुका है तो अब इससे next हम किसी question के second और third part को solve करेंगे अब इसका second part है alpha और beta हम इनको नाम दे लेते हैं let alpha is equal to this one and beta is equal to this one अब इसको हम diagram के जरिए से नहीं बलके हम इसको direct solve करते हैं alpha beta और हम इसको multiply कर वाते हैं alpha beta is equal to alpha और beta हमने दोनों permutations को write down कर देना है जाना है उसके ऑद धिर नगया करना है अब देखे 1 2 को मैप कर रहा है 2 3 को तो इसका मतलब इनके product के अंदर और बिटा का product था, अब इससे next इसका third part है, इसमें भी हम let कर लेंगे, alpha और बिटा इन दो permutations को नाम दे लेते हैं, और फिर हम इनको आपस में multiply करवाते हैं, अब इसमें देखें, two, three, six, seven, eight, nine, two, three, six, seven, eight, nine, यह इसकी domain है, domain को हम as it is write down कर दिया करेंगे, अब two, eight को और eight किसको map कर रहा है, nine को तो इसका मतलब two, nine को map करेगा, three, six को और six, seven को तो इसका मतलब three, seven को map करेगा, six, seven को और seven, three को तो इसका मतलब six, three को map कर रहा है, अब seven, nine को और nine इसको map कर रहा है, two को, तो इसका मतलब इनक of the permutations को find out करना है तो इसको भी solve करने से पहले मैं आप लोगों को इसका concept बताता चलता हूं ये हमारे पास एक permutation alpha है और इसका हमने inverse find out करना है तो हम let कर लेते हैं कि बीटा एक ऐसी permutation है जो कि इस alpha का inverse है अगर ये permutation इसका inverse है तो फिर जब हम इन दोनों को आपस में commute करवाएंगे तो हमारे पास जो इनका product आएगा वो एक identity permutation आने चाहिए अब identity permutation में क्या आता है 1-1 को मैप करेगा 2-2 को 3-3 को और 4-4 को ही मैप करेगा अब हम इन दोनों permutation को आपस में multiply करवाते हैं multiply करवाने के लिए हम domain को as it is write down कर देते हैं 1-2-3-4 अब 1-1 को मैप कर रहा और 1-P को तो इसका मतलब यहां P लिखेंगे 2-3 को और 3-R को तो इसका मतलब यहां पे हम R लिखेंगे 3-4 को और 4-S को तो इसका मतलब यहां पे हम S लिखेंगे 4-2 को और 2 वैल्यू 3 और Q की वैल्यू की आएगी 4 यही वैल्यू जब हम इस बिटा प्रमोटेशन के अंदर जिसको हमने लैट किया था कि यह इन्वर्स है गिवन प्रमोटेशन का तो इसका मतलब फिर बिटा की वैल्यू क्या आजएगी यहां पे हमने अब वैल्यू जब रखने नहीं है 1-1 को मैप करेगा 2-Q की जगा पर हम क्या रखेंगे 4-2-4 को मैप कर रहा है 3-2 को और 4-3 को मैप कर रहा है तो मतलब यह बिटा इस अल्फा प्रमोटेशन का इन्वर्स है अब इससे next मैं आपको बताता हूँ कि normally हमने अगर कोई भी प्रमोटेशन हमारे पास आ जाती है तो फिर हम उसका इन्वर्स कैसे find out करेंगे यह question number 3 है इसमें भी हमने इस अल्फा प्रमोटेशन का इन्वर्स find out करना है तो अब हम इसके solution की तरफ चलते हैं हम लैट करते हैं कि अल्फा यह given प्रमोटेशन थी और इसी का हमने inverse find out करना है तो फिर इसका जो inverse है वो हम कैसे find out करेंगे उसके लिए हमने यह जो domain है इसको हमने interchange कर देना है range के साथ मतलब इन elements को हमने इस position के उपर ले आना है अब देखें alpha inverse is equal to हमने इन दोनों रोज की आपस में position को interchange कर दिया यह काम करने के बाद फिर हमने क्या करना है इसको एक order के अंदर लिखना है 1,2,3,4,5,6,7 ताकि यह elements हैं तो फिर हम इनको इसी तरतीब के साथ लिखेंगे अब देखें 1,4 को मैप कर रहा है उसके बाद 2,2,6 को 2,6 को मैप कर रहा है 2 के बाद 3,3,1 को 3,1 को मैप कर रहा है 3 के बाद 4,4,3 को इसी तरह से 5,2 को और 6,7 को और 7,5 को मैप कर रहा है तो यह shortcut way है किसी भी permutation का inverse find out करने के लिए अब इससे next question number 4 है जिसमें यह दो given permutations है F और G तो फिर हमने यह वाले result प्रूब करने है कि F composition G is equal to this one F square composition G is equal to this and F cube composition of G is equal to this one और इससे पहले आप लोगों को मैं बता चुका हूँ कि composition का मतलब basically product ही है इसका मतलब हमने इन दोनों permutations का अपस में multiply करवाना है और इसका मतलब पहले हम F को F permutations के साथ multiply करवाएंगे फिर हमने G के साथ multiply करवाना है फिर जो F square answer आएगा उसको हम F के साथ multiply करवाएंगे फिर हम G के साथ multiply करवाएंगे और यह result हमने प्रूब करने है और साथ में हमने यह वाला result पी प्रूब करना है तो अब हम इसके solution की तरफ चलते हैं, इसके first part को हुम consider कर रहे हैं, f composition g is equal to this one, मतलब हमने ये f permutations को write down कर देना है, g permutations को write down कर देना है, उसके बाद multiple equation में क्या होता है, ये first वाली जो row है, जो के domain values होती है, उसको हम as it is write down करते हैं, 1, 2, 3, 4, ये लिखने के बाद फिर देखे 3 को, इसका मतलब 3, 3 को map करेगा, 4, 1 को, और 1 को map करेगा, 2 को, इसका मतलब 4, 2 को map करेगा, और ये ही वो permutations थी, जो हमने find out करनी थी, देखें, 1432, 1432, तो इसका मतलब ये वाला एक part तो इसका approve हो गया, अब इससे next है, f square composition g, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले f permutations को f के साथ multiply करवाएंगे, अब फिर इन permutations की multiplication के लिए, ये domain values as it is, हमने write down कर देनी है, उसके बाद, ये जो इनके images हैं, वो लिखने के लिए, 1, 2 को, और 2 को, इसका मतलब 1, 3 को map करेगा, 2, 3 को, और 3, 4 को, इसका मतलब 2, 4 को map करेगा, 3, 4 को, और 4, 1 को, इसका मतलब 3, 1 को map कर अब हमने इसको multiply करवाना है, जी के साथ, तो यहां हमने ये जी permutations को write down कर देना है, फिर हम इनको आपस में multiply अगर करवाएं, तो यही answer हमारे पास दोबारा आ जाएगा, जो कि हमने prove करना था, इससे next step के ओपर हमने f cube को हमने g के साथ multiply करवाना है, तो उसके लिए हम पहले f cube find out करेंगे, f cube find out करने के लिए जो मारे पास answer f square काया था, इसको हम f के साथ multiply करवादेंगे, इन दोनों permutations को write down करने के बाद फिर हम अब इसकी multiplication करवादेंगे, question number one के अंदर आप लोग सीख चुके हैं, कि मनने multiplication कैसे करवानी है, इसी तरह से हम इसको g के साथ भी multiply करवा इसको अब मैं आपको मजीद explain कर देता हूँ, यहाँ पर अगर हम देखें तो f square permutation हमने निकाल ली थी, तो अगर f square को square के साथ multiply करवाएं तो हमारे पास answer f4 ही आएगा, तो अब यहाँ पे f square को हमने two times write down करतीगा, अब फिर जब हम इनको multiply करवाएंगे, तो domain values इनकी as it is आ बाती हैं, और यह images लिखने के लिए हम क्या करते हैं, one three को मैं आपका रहा, three one को तो इसका मतलब one one को मैं आपका रहीगा, two four को, तो 2,2 को इसी तरह से 3,3 को और 4,4 को मैप कर रहा है इसको हमने equation number 2 का नाम दे लिया अब इससे next step के ऊपर हमने f composition g का square find out करना था तो ये composition हमने पहले से find out की हुई है तो इसलिए हम इसको 2 times write down कर देंगे और इसको जब हम multiply करवाते हैं तो ये भी identity permutation ही आती है अब अगर हम तीनों equation से देखें तो तीनों का answer क्या आ रहा है identity permutation आ रहा है तो इसलिए फिर by 1,2,3 we get f की power 4 is equal to g square is equal to f composition g का square और यही result हमने prove करना था आज के lecture में हम exercise 2.3 का second part solve करने जा रहे हैं जिसमें हम question number 5 से 10 तक के questions को solve करेंगे इसमें question number 5 के statement ये given है के given the permutations ये तीन permutations given है तो इनका हमने एक तो product find out करने है f composition g g composition f और दूसरा हमने इनके orders को भी find out करना है order of f g and h तो हम इसके solution की तरफ चलते हैं इससे last lecture के अंदर मैंने permutation की multiplication को detail के साथ diagram के जरीए से आप लोगों को समझा दिया था अब यहाँ पे मैं एक और method के जरीए से इनकी multiplication आपको सिखा रहा हूँ f composition g मतलब हमने इन दो permutations को आपस में multiply करवाना है तो multiply करवाने के लिए आपने यहाँ पे पहले f permutation को लिख लिया और यहाँ आपने g permutation को write down कर लेना है उससे next फिर आपने क्या करना है कि इस permutation को आपने as it is write down करना है यह देखें यह हमने यहाँ पे इसको as it is write down कर दिया फिर next step के उपर यही element आपने उठाके यहाँ पे write down कर लेने हैं देखें 2, 4, 6, 5, 3, 1 2, 4, 6, 5, 3, 1 यही element हमने यहाँ पे write down कर दिया फिर यह वाले elements आपने कैसे write down करना है इसके लिए देखें कि यहाँ से आपने इनके images को देखना है अब 2 का image 5 है तो यहाँ पे आपने 5 write down कर दिया 4 का image 1 है यहाँ पे आपने 1 write down कर दिया 6 का image 3 है तो यहाँ पे 3, 5 का image यहाँ से देखें two है तो यहाँ पे आपने two write down कर देना है three का image यहाँ से देखें four तो four आपने write down कर देना है इसी तरह से one का अगर आप image देखें तो six यहाँ पे देखें हमने six write down कर दिया अब फिर जब हमने इसको अब close करना है product की farm के अंदर लेकर आना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे यह जो same order के elements है इनको आप खत्म कर देंगे और फिर आपने क्या करना है इसको आपने domain में ही रहने देना है और यह इस domain के image बन जाएंगे 123456 यह as it is elements आगया है और यह आपने क्या किया इनके images की form में लिख दिया और यही मारा answer है F composition G का अब इससे next term ने G composition F को find out करना है तो अब इसके लिए भी देखें पहले हम G permutation को लिख दिया है इससी तरह से हमने F permutation को भी write down कर दिया अब इससे next term क्या करेंगे यह जो domain values हैं इनको as it is write down करें उसके बाद अब 6 है तो 6 का यहां से दिखें image 1 है तो यहां पर हमने 1 write down करना है 5 5 का image क्या था 3 तो यहां पर आपने 3 write down कर देना है 4 4 का image 5 है तो यहां पर आपने 5 write down करना है 1 1 का image यहां पर 2 है तो यहां पर आपने 2 write down करना है 2 2 का image 4 तो यहां पर 4 और 3, 3 का image 6 है, तो यहाँ पे आपने 6 write down करना है, और यही G composition F का product है, अब इससे next G composition H, यह मैंने यहाँ पे direct इनके answers आप write down कर दिये हैं, क्योंकि first question में भी हमने permutations की multiplication को किया था, और यहाँ भी आपको मैंने 2 questions solve करके दिखा दिये हैं, बाकी के यह answer मैंने यहाँ पे write down कर द order की definition की थी, तो वहाँ पे हमने देखा था, कि किसी भी permutation की minimum power, जो उसको identity में convert कर दे, वो उसका order कहलाएगी, लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक alternate method बता रहा हूं, जिसके जरीए से आप किसी भी permutation का order easily find out कर सकते हैं, और यह short method भी है, और असान भी है, तो उसके लिए आपन करना यह है, कि जो भी हमारे पास given permutation होगी, उसको हमने cyclic permutation की form में लेकर आना है, अगर आप लोगों को cyclic permutation का नहीं पता, तो आप exercise 2.3 के जो articles का part 1 है, वहाँ से आपको इसकी definition, detail के साथ, वहाँ से मिल जाएगी, तो अब यहाँ पे मैं सिरफ इसको cyclic permutation की form में इसको हम मैप कर रहा है, इसका मतलब यह complete cycle बन रहा है, अब देखें, 1, 2 को मैप कर रहा है, 2, 4 को, 4 किसको मैप कर रहा है, 5 को, और 5, 3 को मैप कर रहा है, 3, 6 को मैप कर रहा है, और 6 दोबारा किसको मैप कर रहा है, 1 को, और उससे next आपने क्या करना है, कि फिर cyclic permutation की length को आपने check करन अगर हम यहां से देखें तो इसकी length 6 है तो जितनी किसी भी permutation को जब हम decompose करेंगे cyclic permutation में और cyclic permutation की जितनी length होगी वही उस permutation f का order भी होगा this follows order of f permutation is 6 अब इससे next हम order check करते हैं कि g का order किया है तो g को भी हम cyclic permutation की form में लिखेंगे अब यहां पे देखें 1 6 को map कर रहा है 6 3 को 3 4 को और 4 दिबारा किसको map कर रहा है 1 को तो इसका मतलब 1 6 3 4 एक यह cycle बन रहा है उससे next 2 5 को और 5 2 को तो दूसरा cycle यह बन रहा है और अब यहां पर देखें g permutation को हमने इन दो cyclic permutation के product की form में हमने इनको decompose कर दिया है और इसकी length अगर हम देखें तो 4 है और इस cycle की अगर हम length देखें तो 2 है अगर इस तरह की situation आ जाए तो फिर हम इनके जो length है इसका हम LCM find out करेंगे अगर हम 4 और 2 का LCM लें तो वो हमारे पास 4 ही जाएगा तो जब 4 अगर इसका LCM है तो फिर इसका order भी 4 ही होगा so the order of g permutation is 4 इससे next हमने order find out करना है h permutation का तो इसके लिए भी हम h permutation को cyclic की form में decompose करवाएंगे अब यहां पर अगर हम गौर करें तो 1 5 को map कर रहा है और 5 6 को 6 3 को और 3 दबारा किसको map कर रहा है 1 को तो इसक में भी इसकी length 4 है और इसकी length 2 है और अगर हम 4 और 2 calcium लें तो इसका answer 4 आएगा तो फिर h का order भी 4 ही होगा यह alternate method है अगर आप इसी h को h की power 4 लें तो यह 4 ही वो minimum power होगी जिसके उपर h identity में convert हो जाएगा उस method से भी आप कर सकते हैं और इस तरीके से भी आप इसको easily solve कर सकते ह इससे next हम question number 6 की तरफ चलते हैं given permutation alpha यह given permutation है verify that alpha raised to power 6 is equal to identity मतलब कि हमने इस permutation के लिए यह result प्रूव करना है कि जब हम alpha की power 6 लें तो यह फिर permutation identity में convert हो जाएगी तो अब हम इसके solution की तरफ चलते हैं और सबसे पहले हम alpha square find out करते हैं alpha square के लिए हम alpha को alpha के साथ multiply तो alpha को यहाँ पर हमने two times write down कर देना है उससे next हमने क्या करना है यह domain values को as it is हमने write down कर देना है one two three four five अब यह images हमने कैसे लिखने है यह जो इस permutation के image है first के जो भी image होंगे आपने second में देखना है कि उन elements के image क्या बान रहे हैं अब two का image यहाँ पर one है तो यहाँ आप one write down करे one का image यहाँ पर two है तो यहाँ two write down करें four का image five है तो यहाँ पर five five का image three तो यहाँ पर three write down करें three का image यहाँ से देखें four तो यहाँ भी आपने four ही write down करना है और यही alpha square का answer है इसके next हम alpha cube find out करेंगे तो alpha cube find out करने के लिए alpha square को alpha के साथ हम multiply करवाएंगे अब यह alpha square की value हमने find out कर ली थी तो यहां हम alpha square की value place करेंगे और साथ में हम alpha को write down कर देते हैं, अब इससे next फिर हमने इसकी multiplication ही करवाने गया, तो multiplication में domain के elements हम as it is write down कर देते हैं, अब यहां पर फिर दोबारा देखें, one, one का image two है, तो यहां तू लिखें, two, two का image one है, तो यहां पर one write down करें, five, five का image three, तो यहां पर थ्री लिखें, three, three का image four, तो यहां पर आप four लिखें, four, four का image क्या है, यहां पर five, तो five ही हम यहां पर लिखेंगे, यह alpha cube का answer आ गया, अब इससे next time, यहां से alpha six easily निकाल सकते हैं, कि alpha cube को जब alpha cube के साथ multiply करवाएंगे, तो alpha की power six हमारे पास answer आ जाएगा, और इसको अब हम multiply करवाते हैं, और चेक करते हैं, तो यह देखें, domain values हमने as it is लिखनी, अब two, two का image one, तो यहां पर हमने one ही लिखना है, one, one का image यहां पर क्या है, two, तो यहां two लिखें, three, three का image क्या बन रहा है, three, तो यहां three लिखा हमने, four, four का image four है, यहां भी हमने four right down कर दि और अब यहां से देखें, हर element का जो image है, वो itself ही है, अगर इस तरह की permutation आ जाए, तो इसका मतलब यह एक identity permutation है, this follows, alpha raised to power six is identity permutation, अब इसे next question की दरफ हम चलते हैं, question number seven, write the multiplication table for the permutations, यह cyclic permutation given है, तो हमने इन के लिए multiplication table write down करना है, तो इसके लिए, अब हम इसके solution की दरफ च identity का, देखें, cyclic permutation वाला lecture अगर आपको prepare है, तो वहाँ मैंने आपको यह बात बताई थी, कि किसी भी set x के, जो elements cycle बना रहे होंगे, वो तो उसकी cycle permutation के अंदर आएंगे, बाकी के elements को हम identity form के अंदर लिखेंगे, यह तो चूँकर itself में, अब यह identity permutation है, और इससे next, इसको हम नाम दे लेते हैं, अलफा का, अब देखें, यहाँ पर 1, 2 को मैप कर रहा है, 2, 3 को, 3, 4 को, और 4 दबाराग इसको मैप कर रहा है, 1 को, तो यह सारी permutation हमने यहाँ पर write down कर देनी है, इससे next, इसको हम beta का नाम दे लेते हैं, तो इसमें देखें, 1, 4 को, 4, 3, 2 को, और 2 दबा write down करेंगे, अभी जो मैने आपको revise करवाया था, cyclic permutation वाला, कि 1 किसको मैप कर रहा है, 3 को, और 3, 1 को, देखें, 1, 3 को, और 3, 1 को, चुके हमने multiplication करवाने है, तो multiplication के अंदर domain same होने चाहिए, तो domain same करने के लिए, बाकी के जो elements हमने इसमें add करवाए हैं, तो उनको हम identity form के अं domain as it is आजाएगी हमारे पास, उससे next 3 का image हम यहां से देखेंगे 3 है, तो यहां हम 3 write down करेंगे, 2 का image 4, तो यहां पे 4, 1 का image 1, यहां हम 1 write down करेंगे, 4 का image यहां पे 2, तो यहां पे हमने 2 write down कर दिया, अब यह permutations तो हमारे पास आ गई, एक identity है, alpha, beta और gamma, अब हमने इनका multiplication table ह हमने इसका बनाना रहा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कि इस alpha permutations को पहले alpha के साथ, फिर beta, फिर gamma, इसी तरह से beta को हम पकड़ेंगे, alpha के साथ, फिर beta के साथ, फिर gamma के साथ, फिर gamma के साथ ही हम multiply करवाएंगे, तो अब सबसे पहले हम चलते हैं, alpha को जब हम alpha के साथ ही multiply तो यहां ही हमने इसको टू टाइम्स लिख दिया, इससे नेक्स टम गया करेंगे, डुमेन वाली वैलियूस को एज इस राइडाउन कर देते हैं, और बाकी यहां से देखेंगे, टू का इमेज थ्री यहां पे थ्री राइडाउन किया, थ्री का इमेज फॉर, तो यहां पे हमने वान राइडाउन किया, वान का इमेज टू, तो यहां पे हमने टू राइडाउन किया, चूंके यह परमोटेशन गयमा के एकवल है, इसलिए यहां हम गयमा लिख सकते हैं, अब अलफा को हम बीटा के साथ मल्टिपलाई करवाते हैं, तो इसके लिए भी हम इसको write down कर देना है अब इससे next यह तमाम multiplication आप लोग खुद से करवा सकते हो तो इसलिए बाकी के यह result मैंने यहाँ पर write down कर दिये हैं आप इसको confirm कर सकते हैं अब हम इन permutations का table बनाते हैं now we make a table इससे पहले भी आप लोगोंने काफी table बना लिये हैं तो इसलिए यहाँ पर यह मैंने डिरेक्ट ही इसको write down कर रहा हूँ यहाँ पर आपने operation को लेखना होता है और first row और first column में आपने तमाम permutations को one time write down करना है identity, alpha, beta, gamma, identity, alpha, beta, gamma अब जिये चुँगे identity है तो इसलिए यह वाली values asities आ जा जाएंगे जब हमने alpha को alpha के साथ multiply करवाया था तो अभी हमने देखा कि वो answer gamma दे रहा था इसलिए हमने यहाँ पर gamma write down कर देना है alpha को beta के साथ जब हमने multiply करवाया तो identity, alpha को gamma के साथ जब multiply करवाया था तो beta इस तरह से बाकी की values भी आप यहाँस पर write down कर सकते हैं तो इस तरह से रिक्वाइड रिजल्ट हमने अब्टेन कर लिए इससे नेक्स टैक क्वेस्टिन नमबर एट जिसमें ये अलफा एक पर्मोटेशन गिवन है Find all elements of the cyclic group generated by alpha तो मैं आप लोगों को cyclic group का पहले थोड़ा सा review करवाता चलू हूँ कि cyclic group एक ऐसा group होता है जिसके तमाम elements किसी एक single element से generate हो रहे हूं तो वो element फिर उसका क्या कहलाता है generator कहलाता है और उस generator को हम itself के साथ multiply करवाते हैं तो group के तमाम elements मारे पास बनते जाते हैं और किस time तक हम उसको multiply करवाते हैं उस time तक जब तक वो identity में convert ना हो जाए तो इसलिए अब हम फिर alpha चूंकर generator है cyclic group का तो फिर हम alpha को itself के साथ multiply करवाएंगे तो जितने भी elements बनते जाएंगे वो तमाम के तमाम इस cyclic group के ही elements होंगे यहां तक कि alpha की power identity में convert हो जाए तो इसके लिए अब हम इसके solution की तरफ चलते हैं जिसमें हमने alpha को multiply करवाना है alpha के साथ जब हम alpha को alpha के साथ multiply करवाएंगे alpha square आएगा यही हमने two times write down कर दिया उससे next multiplication आप लोग अब सीख चुके हैं तो यह alpha square element आगया अब इससे next हमने alpha cube find out करना है तो alpha cube के लिए alpha square को alpha के साथ multiply करवाएंगे तो इसका भी यह result हमारे पास आजाएगा अब इससे next हमने alpha की power 4 find out करें तो alpha की power 4 जब हम find out करते हैं तो वो identity answer आता है तो इसलिए यहीं तक हम इसको solve करेंगे क्योंकि तमाम elements इस cyclic group के हमारे पास आ चुके हैं और इसमें कौन-कौन से element आए हैं एक तो हमारे पास identity alpha, alpha square और alpha cube यह वो elements हैं जो इस cyclic group G के elements हैं अब इससे next question number 9 की तरफ चलते हैं find the following products and express them as product of cyclic permutation on mutually disjoint set यह given cyclic permutation है हमने इनको आपस में multiply करवा के फिर हमने इनको cyclic permutation on mutually disjoint set की form में हमने इनको write on करना है तब हम इसके solution की तरफ चलते हैं और इसमें हम इस permutation को नाम दे लेते हैं alpha का चुके यह cyclic permutation है और इन दोनों को हमने आपस में multiply भी करवाना है और यहाँ पे अगर आप देखें तो domain 6 तक गई है इसका मतलब अब इस permutation को जब मैं standard form के अंदर लेकर आऊंगा तो domain में हमने इसको 6 तक लिखना है 1,2,3,4,5,6 और यह images हमने कैसे लिखने है 1,2 को map कर रहा है 2,4 को map कर रहा है और 4 किसको map कर रहा है 1 को बाकी के elements को हमने identity form के अंदर ही रखना है इसी तरह से इसको हम beta का नाम दे लेते हैं तो इसमें अगर आप देखें तो 1 किसको map कर रहा है 3 को map कर और 3,6 को 6,5 को 5,4 को और 4 दबारा 1 को तो यह सारे elements हम यहां से इसी permutation से हमने लिखती है अब हमने इन दोनों को आपस में multiply करवाना है तो यह मैं direct इसकी multiplication लिख रहा हूँ यहां से फिर आगे हमने क्या करना है कि इसको mutually disjoint cyclic permutation की form के अंदर भी हमने लिखना है तो अब यह और 5 किसको मैप कर रहा है 4 को और 4,3 को मतलब 4 दबारा 3 को तो दूसरा cycle यह बन रहा है अब इससे next इसका second part है इसमें alpha यह given permutation है तो इसको हम 5 तक लिखेंगे क्यूंकि इसके जो second permutation है उसकी domain भी 5 तक ही है तो multiplication के लिए domain का same होना लाजमी है तो इसलिए हमने यहां पे भी 5 write down कर लेना है अब यहां से देखें 1,2 को मैप कर रहा है 2,3 को 3,4 को और 4 दबारा 1 को remaining को हमने क्या किया है identity form के अंदर ही रहने दिया अब इससे next beta बिटा गया है beta permutation के अंदर गया 5,2 को 2,3 को 3,4 को 4,1 को और 1 दबारा किसको मैप कर रहा है 5 को ही मैप कर रहा है तो यह सार next हमने इसको cyclic form के अंदर लिखने है तो आप देखें 1,3 को और 3,1 को मतलब एक cycle यह बन रहा है दूसरा 2,4 को 4,5 को और 5 दबारा किसको मैप कर रहा है 2 को तो दूसरा cycle इसका 2,4,5 बन रहा है इससी तरह से इसका third part है let alpha is equal to 1,4 तो इसको भी हम यह राइट डाउन कर सकते है इसमें 1,4 को और 4,1 को मैप कर रहा है बाकी के elements को हम identity में ही रहने देंगे अब इससे next beta permutation इसकी 2,3,5 है तो इसमें भी हम देख सकते हैं कि 2,3 को मैप कर रहा है 3,5 को और 5 दबारा 2 को मैप कर रहा है बाकी का जो elements इसके थे 4,4 को हमने identity form के अंदर ही रहने दिगा और 1 को भ third permutation gamma भी है जिसमें 3,5 को और 5,3 को मैप कर रहा है और बाकी के elements को हमने identity में ही रहने देना है और इससे next एक और permutation है जिसको हम sigma का नाम दे लेते हैं और इसमें 4,5 को और 5,4 को मैप कर रहा है यह देखें 4,5 को और 5,4 को बाकी के elements को हमने identity form के अंदर ही रहने दिगा अब इ इनों Permutation के Product को हम Sigma के साथ Multiply करवाएंगे तो सबसे पहले हम Alpha.Bita को calculate करते हैं तो इसका ये answer आएगा अब Alpha.Bita को हम Gemma के साथ Multiply करवा देते हैं इसका ये answer आएगा और इसी तरह से Alpha.Bita.Gamma को हम सिगमा के साथ Multiply करवाते हैं तो इसका ये result आएगा यहां यह मैंने सिर्फ इनके result राइड डाउन कर दिये हैं चुंके permutation की multiplication आपने अब काफी मरतबा आपने कर ली है तो इसलिए यह आप लोग खुद से कर सकते हैं तो इससे next फिर हमने क्या करना था कि इसको cycle की form भी हमने convert करना था तो यहां से देखें 15 को 52 को 24 को 4 दोबारा इसकों मैं आप कर रहा है 1 को तो मतलब इसका यह cycle बन रहा है 1524 की form में तो इससे next question number 10 है एक्सप्रेस दा following permutations as a product of disjoint cycles यह दो permutation given है और हमने इनको disjoint cycles के product की form के अंदर लेका राना है तो इसके लिए हम इस permutation को let करते हैं कि यह alpha के equal है यहां पर देखें 18 को और 81 को मैं आप कर रहा है तो इसका मतलब एक permutation इसकी यह बन रही है दूसरी permutation में देखें 22 को मैं आप कर रहा है तो इसको हम नहीं लिख सकते cycle की form में नहीं लिखेंगे अब 36 को 64 को और 4 दबारा किसको मैं आप कर रहा है 3 को तो दूसरा cycle इसका यह बन रहा है 57 और 75 को तीसरा cycle इसका यह बन रहा है इससे previous question में हम reverse चल रहे थे मतलब हमें इस तरह की permutation given थी तो हम इस form में के अंदर आ रहे थे अब इस question में उसमें कहा है कि आपको यह form given है तो आप इस result को find out करके दिखाएं अब इसी तरह से इसके second part को भी हम lag कर लेते है alpha के equal है और यहां पर आप देखें 1 3 को मैं आप कर रहा है 3 4 को और 4 दबारा किसको मैं आप कर रहा है 1 को मतलब एक यह permutation बन गई दूसरी permutation देखें 5-8 को 8-7 को और 7 दबारा किसको मैं आप कर रहा है 5 को तो 3rd इसकी यह cyclic permutation आगी आज के lecture में हम chapter number 2 को wind up कर रहे हैं जिसमें हम exercise 2.3 का part 3's solve करेंगे और यह हमारा last lecture है chapter 2 का और इसमें हम question number 11 से start कर रहे हैं जिसमें हमने given permutation को transposition के product की form में represent करना है तो वो given permutations क्या कौन कौन सी है एक यह permutation है और दूसरी यह permutation है अब हमने इन दोनों permutations को transposition के product की form में express करना है तो अब transposition क्या है ऐसी cyclic permutation जिसकी length 2 हो उसको हम transposition कहते हैं तो अब हम इसके solution की दरफ चलते हैं और इसमें हम सबसे पहले इसका यह वाला part हम solve करेंगे और इसको हम let कर लेते हैं यह alpha के equal है तो अब यहां से हमने इस permutation को cyclic की form के अंदर represent करना है तो इसके लिए देखें 1, 3 को map कर रहा है और 3 इसको map कर रहा है 1 को मतलब एक यह cycle बन रहा है उसके बाद 2, 4 को 4, 6 को और 6 दबार 2 को map कर रहा है तो दूसरा यह cycle बन रहा है देखें 1, 2, 3, 4 और 6 है यह elements तो यहां पर utilize हो चुके हैं अब 5 और 7, 8, 9 बच गया है तो 5 चुंके identity है तो identity element cyclic permutation की form में हम नहीं लिखते तो उससे next फिर 7 element बच रहा था तो 7, 8 को map कर रहा है 8, 9 को और 9 दुबरा किसको map कर रहा है 7 को तो इस तरह से यह इसका third cycle आ गया अब यहां पर देखें इस cyclic permutation की length 2 है और इन दोनों permutations की length 3, 3 है अब यह तो already transposition की form में है इन दोनों cyclic permutations को हमने transposition की form में कैसे convert करना है तो उसके लिए आपने simple सा काम यह करना है कि 2 को 4 के साथ drive down करें फिर 2 को 6 के साथ इसी तरह से 7 को 8 के साथ और 7 को 9 के साथ मतलब इन दोनों cyclic permutations को हम अलग अलग यूँ इनको हम represent कर सकते हैं अब यहां पर देखें यह तमाम cyclic permutations जो है हर एक की length 2 है और यह product की form में है तो मतलब हमारा यह question का first part solve हो चुका है अब second part बिल्कुल इसी तरह से ही solve करने आप लोगों ने तो आप खुद से कर लिजेगा अब इससे next question number 12 है और यह very important है क्योंकि आप लोगों के past papers में यह question repeat हो चुका है इसके first part में हमने all even permutations बतानी है S3 के अंदर और all all permutations जो S3 में बन रही है वो भी हमने अलाग अलाग से बतानी है तो अब S3 क्या है S3 basically यह set of permutations है और उन permutations के अंदर elements कितने होंगे 3 यह 3 हमें यही चीज रिप्रिजन्ट का रहा है और S3 का मतलब कि 3 elements के जितनी भी permutations बन रही है उनका यह set है तो अब हम इसके solution के तरफ चलते हैं और let करते हैं कि यह x मारे पास कोई एक set है जिसके अंदर यह 3 elements है तो फिर elements के जितनी भी permutations बनेंगे उसके set को हम S3 से represent करेंगे और उस S3 के अंदर तमाम even permutations में आएंगी और all permutations में आएंगी So S3 is the collection of all even and all permutations in S3 तो अब इस S3 set के अंदर जो permutations आएंगी उनको हम नाम दे लेते हैं एक तो identity permutations must आएगी और बाकी की जो 5 permutations बनती हैं उनको हम F1, F2, F3, F4, F5 क्या नाम दे लेते हैं तो अब यह जो first permutations identity है identity में क्या होता है कि images और pre-images दोनों same होते हैं मतलब 1, 1 को map करेगा 2, 2 को और 3, 3 को map करेगा अब इससे next F1 permutations के लिए हम क्या करेंगे देखें first permutations जो थी वो 1, 2, 3 था अब यहाँ पे हमने इन दोनों की position को change कर दिए तो यह second permutations बन गई अब इसमें भी 1, 1 को map कर रहा है तो इसको हम cyclic की form में नहीं लिखेंगे बलकि 2, 3 को map कर रहा है 3, 2, 2 को map कर रहा है तो इसलिए यह permutations 2, 3 cyclic permutations की form में हम इसको write down कर सकते हैं अब इससे next time क्या करेंगे 2 को हम 1 की position पे ले आते हैं 2, 1, 3 यह second permutations बन रही है इसको भी जब हम cyclic की form में लिखेंगे तो 1, 2 को map कर रहा है 2, 1 को map कर रहा है तो इसलिए इसकी cycling rotation यह होगी अब इससे next permutations के अंदर हम 3 और 1 की position जेंड कर देंगे और हमारे पास F3 permutations आ जाएगी और इसको जब हम cyclic की form में लिखेंगे तो यह देखें 1, 2 को map कर रहा है 2, 3 को और 3 दोबारा किसको map कर रहा है 1 को तो इसलिए cyclic permutations की form में हम इसको यह राइड डाउं करेंगे और उससे next फिर हमने इसको transposition की form के अंदर भी convert करना है यह ऐसा हमने क्यों करना है यह अभी आगे चलके जब हम इसकी definition में आपको बताऊंगा even और odd permutations की तो वहाँ से आपको यह clear हो जाएगा कि हम यह वाला काम क्यों कर रहे हैं इससे next F4 permutations के लिए हम क्या करेंगे 3 को 2 की position पे ले आते हैं और यहाँ पे इस permutations को जब हम cyclic की form में लिखेंगे तो यह form आएगी और इसी को जब हम transposition के product की form में अगर लिखना चाहें तो इससे previous question में हमने यह question solve किया था तो उसी तरह से हम इसको भी write down कर सकते हैं अब F5 permutations के अंदर हम इन दोनों की position को change कर देंगे और हमारे पास final यह answer आजाएगा अब देखें हमने तमाम even और odd permutations बतानी थी S3 के अंदर के कौन कौन सी even है और इन में से कौन कौन सी odd है अब even permutations क्या है और odd permutations क्या है even permutations S3 permutations जिसको हम even number of transposition के product की form में लिख सकें वो even permutations कहलाएगी अब permutations which is expressed as a product of number of even transposition इसका इवन permutations अब हमने इस से previous slide के अंदर चुँके हमने identity permutations थी तो identity permutations को हम zero transposition की form में लिख सकते हैं तो zero फिर क्या है? even है तो इसलिए identity permutations क्या होगी? even permutations होगी उसके लावा number of even transposition एक इस f3 के अंदर है और दूसरी f4 के अंदर तो इसलिए identity f3 और f4 even permutations हैं अब odd permutations काम सी होगी जिन permutations को हम odd transposition की form में लिख सकें तो उनको हम क्या कहेंगे? odd permutations कहेंगे अब identity f3 और f4 के लावा जो permutations हमारे पास बच रही है जिसमें f1, f2 और f5 है ये तीनो permutations क्या होंगी? odd permutations होंगी अब इससे next question number 13 है और इसमें हमने बताना है के are the permutations even are odd? देखेंजे अभी हमने ये question solve किया है तो ये भी आप लोग खुद से solve कर सकते हैं तो इससे next question number 14 है जिसमें हमने find the order of each of the given permutations हमने हर एक permutations का order find out करना है इस question के 4 part हैं लेकिन यहाँ पे जो 2 different part हैं 2 और 4 वो मैं आपके सामने solve कर रहा हूं और इसमें भी 4 जो है ये past papers का question है तो बाकी 1 और 3 फिर आप अगर इन 2 को समझ लें तो आपके लिए वो भी करने बहुत आसान है तो अब हम चलते हैं और इसके second part को solve करते हैं इसको हम let कर लेते हैं कि ये alpha के equal है तो फिर order find out करने के लिए एक method तो ये था कि हम alpha permutation को itself के साथ multiply करवाते जाएं यहां तक कि हमारे पास alpha permutation identity permutation में convert हो जाए लेकिन यहां पे मैं alternate method के जरीए से आप लोगों को ये order find out करना सिखा रहा हूं उसमें आपने करना ये है कि जो भी आपके पास permutation होगी उसको आपने disjoint cyclic permutation के product की फार्म के अंदर लिखना है अब जैसा कि यहां पे 1,4 को मैं आप कर रहा है 4,3 को और 3 दुबारा किसको मैं आप कर रहा है 1 को इसका मतलब 1,4,3 ये cycle बन रहा है इस permutation का तो इसके बाद आपने क्या करना है कि इस cyclic permutation की length चेक करनी है कि इसकी length कितनी है अब यहां पर देखें इस cyclic permutation की length 3 है तो जितनी किसी भी permutation को जब हम cyclic में convert करें और फिर उसकी जो length बनेगी वो ही उस permutation का order भी होगा this follows order of alpha is equal to 3 अब इससे next 4 part को हम solve करेंगे और इसमें हम let कर लेते हैं कि beta is equal to this one अब इसमें देखें एक तो यह cycle बन रहा है 1,2 को मैं आप कर रहा है 2,3 को और 3 दबारा 1 को मतलब 1,2,3 और दूसरा cycle इसमें 4,5 को 5,6 को और 6 दबारा किसको मैं आप कर रहा है 4 को मैं आप कर रहा है अब देखें जब हमने इस permutation को cyclic permutation के product की form में लिखा तो number of cyclic permutation कितनी बन रहे है 2 different cyclic permutation आई और यहाँ पर देखें अगर यहाँ पर तो हमारे पास चुँके एक ही cycle बन रहा था तो हमने उसकी length देखी जितनी उस cycle की length थी वही उस alpha permutation का अबर था लेकिन यहाँ पर चुँके cyclic permutation एक से ज़्यादा बन रहें है तो फिर इसके लिए हम क्या करेंगे कि हर cyclic permutation की length देखेंगे अब इसकी length कितनी है 3 है तो फिर इसका मतलब इसका order भी 3 होगा अब इसकी length 3 है तो इसका भी फिर order 3 होगा order of this permutation 3 and order of this permutation is also 3 अब उससे next चुँके हमने order तो find out करना था बीटा का तो अब बीटा का order जो है वो इन दोनों permutation का जो orders है उसके LCM के equal होगा order of alpha sorry यहाँ पे आपने बीटा लिख लेना है order of beta is equal to LCM of the order of these two permutations आप देखें 3 और 3 का LCM क्या होता है 3 तो since LCM 3 चुके LCM 3 आ रहा है तो इसका मतलब फिर beta permutation का order क्या होगा 3 यहाँ भी आपने beta write down कर लेना है और यहाँ पे एक मैं आपको और बात बताता चलूँ के question number 15 जो है यह बिल्कुल 13 की तरह ही है तो आप इसको खुज से भी solve कर सकते हैं तो I hope आप लोगों को आज के lecture की समझ आ चुकी होगी और इसके साथ ही हमारा second chapter complete हो चुका है थैंक्यू अलवा हाफीस